असलाम अलेकूम प्यारे बच्छों कैसे हो आप उमिद करता हूँ आप अच्छे होंगे आज का जो हमारा सबक होगा वो एक नया हुर्फ सीखना है ठीक है और वो नया हुर्फ कौन सा है तो ये देखिए नया हुर्फ होगा हमारा छोटी ये अब छोटी ये कैसे दिखाई देती है सामने जो दिखाई दे रहा है आपको ये हमारी छोटी ये की शकल है ठीक है अब छोटी ये से शुरू होने वाले कुछ लवजों की तस्वीर हम देखेंगे ठीक है सिर्फ तस्वीर देखना है और आपको पैचानना है ठीक है चलिए चोटी ये से शुरू होने वाला पहला लव्ज है, चोटी ये से शुरू होने वाला पहला लव्ज, याकूत, दो रहाइए, याकूत, ठीक है, अच्छा, अब नया लव्ज, चोटी ये से शुरू होने वाला नया लव्ज, याक, दो रहाइए, याक, ठीक है, बहुत अच्छ है very good अब और एक लफ्स देखेंगे छोटी ये से यका क्या कहेंगे इसको यका ठीक है बहुत अच्छे मुझे उम्मीद है आप दोराय होंगे तो ठीक है अब ये थी छोटी ये और एक खुर्स देखेंगे जिसे कहते हैं बड़ी ये ठीक है अब बड़ी ये कैसे दिखाई वेती है हाँ शकल देखें आपने ये है बड़ी ये ठीक है आप सिर्फ उस शकल को पहचान हिए ठीक है और बड़ी ये हमेशा कोई भी लव्ज होता है उसके आखिर में इस्तमाल होता है ठीक है ये रहा आज के हमारा पहला सबक अला हाफिज ओजमय麻 भा ans के हाभा ये टसकी करते है ये ये उनकर देखें वे भीज़ समяться ऑग़ी तेणन सज्सद में होता है झाल झाल